नमस्ते, Swami News के इस विशेष सत्र रविवार के योग व स्वास्थ्य के लाइव में आप सबका हार्दिक स्वागत अभिनंदन करते हैं। आज हम जानेंगे माईग्रेन पेन के क्या घर, घरेलू सरल यौगिक उपाय हो सकते हैं। आइए मंत्र पाठ के साथ शुरू करते हैं। ॐ त्र्यंबकं यजामहे सुगंधिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मुक्षीयमामृतात्। ॐ। Swami News के सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत अभिनंदन। आज रविवार के विशेष लाइव सत्र में हम जानेंगे माईग्रेन को ठीक करने के लिए विशेष रूप से कौन-कौन से ऐसे सरल सरल घरेलू घरेलू प्रयोग होते हैं, वो क्या होते हैं। सो सबसे पहला एक उपाय, मैं आपको कई सारे उपाय बताऊंगा, लेकिन आपको कोई भी एक दो उपाय को लेकर के आप अगर चलेंगे तो काफी कुछ फायदा होने लगेगा। देखो, ये हमारे पैर में जो अंगूठा होता है ना, इस पैर के अंगूठे का ऊपर वाला भाग होता है सिर का, और दायां वाला होता है इन कनपट्टियों के साइड वाले भाग का। तो यदि आपको सिर में इस तरफ माईग्रेन पेन का मतलब होता है आधा सीसी या सिर के एक हिस्से में दर्द होना, दाएं में अथवा बाएं में किसी भी एक हिस्से में सिर में दर्द होता है तो वह माईग्रेन पेन की श्रेणी में आता है। इसमें चक्कर आना, इसमें धूप में जाने से रुकना, ये बहुत सारे और भी कई सारे कारण, कई सारे इसके प्रभाव होते हैं, दुष्प्रभाव होते हैं, इनमें व्यक्ति परेशान हो जाता है, कुछ सूझता नहीं है उस समय क्या करें। तो माईग्रेन पेन व्यक्ति की सुध-बुध भी अगर बढ़ जाए या लंबे समय से चल रहा हो तो व्यक्ति की सुध-बुध भी खो जाती है कि क्या किया जाए। तो सरल सरल उपाय बता रहा हूं जो आप घर में ही कर सकते हैं। पेन या पेंसिल लेकर के आप अपने अंगूठे, ये मेरे पास तो लकड़ी की जिमी है, ये एक्यूप्रेशर की दुकान पर मिल जाती है, वरना आप पेन या पेंसिल लेकर के भी कर सकते हैं। पीछे के हिस्से से चुभता हुआ भाग ना हो, ये मोटा मोटा भाग है, देखो इस मोटे मोटे भाग से मैं या इस वाले से भी दबा सकते हैं या इससे भी दबा सकते हैं। इस अंगूठे को आप सिर का रिफ्लेक्स पॉइंट माने अपने सिर का। अगर आपको इस तरफ दर्द हो रहा है तो इस तरफ दबाएं, और अगर इस तरफ हो रहा है तो इस तरफ दबाएं। पूरा अच्छे ढंग से इसको प्रेस करें। देखो दो मिनट तक लगातार दबाते रहें, दबाते रहें। देखो कैसे दबा रहे हैं। ये माइग्रेन का बिना किसी दवाई लिए उपचार है। ऐसे ही इस वाले भाग से, मोटे वाले भाग से भी हम दबा सकते हैं। ऐसे एक, फिर बढ़ाओ दो, फिर और बढ़ाओ तीन, फिर और बढ़ाओ चार, फिर आगे की तरफ यहाँ सिर दर्द हो रहा है तो इधर इधर दबाओ, ऊपर ऊपर यहाँ ना। अभी तक हम यहाँ ऊपर से चला रहे थे, अब यहाँ फोरहेड की तरफ, यानी कि ये फोरहेड है ये वाला, इस फोरहेड की तरफ यहाँ दबाओ। माइग्रेन अथवा अन्य कोई दूसरा भी सिर दर्द हो तो आपका दो मिनट में, तीन मिनट में शांत हो जाएगा। यह प्रयोग आपको दूसरे पैर के अंगूठे में भी करना होगा। साइडों में दर्द हो तो यूं साइडों में दबा देना ऐसे। यही प्रयोग आपको इस दूसरे पैर के अंगूठे में भी करना है। पैरों में सबसे ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं सिर दर्द के, या किसी भी बीमारी के अगर पॉइंट, जिसको एक्यूप्रेशर पॉइंट कहते हैं, सबसे ज़्यादा, या रिफ्लेक्स पॉइंट कहते हैं, सबसे ज़्यादा पैरों में इफेक्टिव होते हैं, इसलिए पैरों से एक्यूप्रेशर प्रारंभ करना चाहिए। ऐसे ही दाएं बाएं, ऐसे ही ये फोरहेड का, ये फोरहेड का रिफ्लेक्स पॉइंट है, तो इसको भी दबाया करें। ऐसे दो मिनट इसमें, दो मिनट इसमें, चार मिनट हो गया। अब चलते हैं हाथ के अंगूठे का पॉइंट दबाने। देखो अच्छा प्रेशर दें, ऐसे ही इधर भी एक एक मिनट दोनों अंगूठों में दबाना, दो दो मिनट पैरों के अंगूठों में, एक एक मिनट हाथों के अंगूठों में। देखो कैसे दबाना, पूरा ऊपर आगे की तरफ से, यहाँ से फोरहेड में दर्द हो रहा है आपको तो फोरहेड की तरफ वाला रिफ्लेक्स पॉइंट देखो ऐसे, एक दो तीन चार पाँच, साइडों में हो रहा है तो साइडों में दबाओ। एक उपाय एक्यूप्रेशर हो गया। चलिए नेक्स्ट दूसरे उपाय की तरफ चलते हैं। तो दूसरा उपाय है, यदि आपको इस तरफ सर दर्द हो रहा है तो आप पानी में थोड़ा सा पानी लीजिए, उस पानी में सेंधा नमक थोड़ा सा घोल लीजिए और उसको मिक्स करके मिला लीजिए, उसमें घुल जाएगा। और जैसे दाईं और राइट साइड में आपको सिर का दर्द होता है तो लेट करके लेफ्ट साइड में उसको, उस पानी को नाक से डाल दो।
चार पांच बूंदे डाल दो विपरीत दिशा में। एक दो मिनट में तो आपके अंदर से जुकाम की तरह थोड़ा सा पानी आएगा और सिर दर्द दो मिनट में शांत हो जाएगा। माईग्रेन पेन वालों के लिए, सबके लिए बता रहा हूं। ऐसे ही अगर इस तरफ सिर दर्द हो रहा है, माईग्रेन पेन इस तरफ ज्यादा हो रहा है, तो लेट करके उसी पानी को इस वाले नाक में डाल दो, आपका दो मिनट पांच मिनट में शांत हो जाएगा सारा सर दर्द। ये दूसरा उपाय था। तीसरे उपाय में हम जल नेति सजेस्ट करते हैं। आपको जल नेति इस कार्यक्रम में कई बार बता चुके हैं। ये जल नेति का पात्र है। इसमें एक कैथेटर है, ये सूत्र नेति होती है, सूत्र होते हैं, कैथेटर रबर नेति इससे की जाती है ना। ये दो नंबर का ये होता है, यह भी की जा सकती है। एक तरफ खुला रहता है ऐसा और एक तरफ खुला रहता है, यहाँ से छिद्र होता है, देखो इसका, है ना। तो ये किसी के निर्देशन में करनी चाहिए। जल नेति तो हम आपको इस कार्यक्रम में कई बार बता चुके हैं, बता तो सूत्र नेति भी चुके हैं, लेकिन जल नेति तो आराम से आप कर सकते हैं इस कार्यक्रम में देख करके। प्रयास करेंगे, कल आपको बताएंगे। तो जल नेति में इसमें पानी भर लिया जाए गुनगुना, उसमें सेंधा नमक घोल लिया जाए थोड़ा सा। अगर ये पूरा लोटा आप भरेंगे मान लीजिए यहाँ तक, तो इस पूरे लोटे में आपको आधा चम्मच सेंधा नमक डालना होगा और घोल करके आप एक नाक से यूं लगाएं और मुंह को खोल के रखें, सांस को थोड़ी देर रोक के रखें, हल्का सी गर्दन ऐसे तिरछी कर लेंगे और ऐसे पकड़ना है, देखो ऐसे हल्की सी गर्दन ऐसे तिरछी करें और इधर से अपने आप धार बन के आ जाएगा पानी। जल नेति आधा लोटे खाली कर देंगे। सांस को आपको नाक से नहीं लेना, आपको सांस को मुंह से लेने के लिए आपको अपने आप मुंह खोल के रखेंगे तो आती जाएगी सांस, के लिए आपको दिमाग नहीं लगाना पड़ेगा। आज तो केवल डमी के रूप में दिखा रहा हूं। इधर लगा दिया और मुंह थोड़ा सा खोल लिया, गर्दन थोड़ी सी तिरछी की और लोटा उठाया ऊपर और इधर से यूं धार की तरह से बहने लगेगा। अभी तो खाली है, अभी तो नहीं निकलेगा, लेकिन ये जल नेति का अभ्यास और एक दुग्ध नेति का अभ्यास, इसी में कच्चा दूध भर लेंगे। कच्चा दूध भर के दुग्ध नेति भी ऐसे ही करें। एक लोटा जल नेति कर सकते हैं, एक लोटा दुग्ध नेति कर सकते हैं। और फिर उसके बाद उसमें से बाहर निकालना पड़ेगा, सांस पूरा बाहर फेंकेंगे। कुछ भी पानी की एक भी शेष बूंद बूंद शेष न रह जाए अंदर, न दूध की रह जाए न पानी की रह जाए। ये हो गया दूसरा उपाय। तीसरा उपाय, पहला हमने जाना था एक्यूप्रेशर का पॉइंट दबाने के लिए, दूसरा पानी डालने वाला, तीसरा जल नेति और दुग्ध नेति, तीन उपाय हमने जान लिए। चौथा उपाय, देशी घी अगर आपको गाय का मिल जाए, देशी नस्ल की जो गाय होती है उसका यदि आपको घी मिल जाए तो उस घी को थोड़ा सा लेकर के हाथ में या किसी बर्तन में इसको दो मिनट के लिए अंदर सूंघना खूब सारा, जब माइग्रेन हो रखा हो उस समय में भी, और बाकी रोज आप सूंघे, पाँच सात दस दिन तक सूंघे, निश्चित रूप से दस दिन सूंघने के बाद आपका माइग्रेन रहेगा ही नहीं, प्रॉब्लम ही नहीं रहेगी। खूब अच्छा खींच ले ऐसे दो मिनट सूंघना दस दिन, माइग्रेन हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगा। लगभग जितने भी मैंने सौ से भी ज्यादा माइग्रेन के पेशेंट्स को ट्रीट किया है और सबके साथ ऐसा ही हुआ है, सबको ये करवाए। अगर देशी घी, देशी गाय का घी नहीं मिल पा रहा तो आप ऐसे सरसों का तेल जो कि घानी का हो, शुद्ध तेल हो घानी का, देखो ये मैंने ले लिया। अब इस घानी के इस तेल को थोड़ा सा लेकर के अपने नाक में आप यूं लगाएं और फिर इस तेल को अब सूंघें, बहुत अच्छे ढंग से खींचें, ऐसे सूंघें। अगर आपको नहीं मिल पा रहा, देशी गाय का घी नहीं मिल पा रहा तो, तो आप सरसों का तेल लेकर के इसको सूंघ सकते हैं। घानी का तेल होना चाहिए, शुद्ध तेल होना चाहिए, मिलावटी नहीं होना चाहिए। मिलावटी तेल से कोई फायदा नहीं होगा। ऐसे डायरेक्ट शीशी से भी सूंघ सकते हैं, लेकिन ये ध्यान रखना एक से दो मिनट लगातार सूंघते रहना, ऐसे नहीं भाई ये सूंघ लिया, नहीं, दो मिनट तक लगातार सूंघते रहे, ऐसे करना। नहीं, नहीं हो पा रहा है इससे तो इसका ढक्कन यूं खोल लेना और इससे सूंघना, खूब अच्छे ढंग से सूंघ लेना। यह चौथा उपाय आज हमने जाना। पांचवा उपाय देख लेते हैं। पांचवें उपाय के रूप में हमारे पास एक दीपक है, उस दीपक को मैं जला रहा हूं और इससे हमें क्या करना होगा, उसको हम कहते हैं त्राटक। आप अगर ये दीपक जल रहा है, इस दीपक को आप देखें, इसकी लौ को आप लगातार यूं ऐसे लगातार देखते रहेंगे ना, एक ही बिल्कुल आपको कैसे रखना है, जैसे आप नाक की सीध, आंखों की सीध में यदि आप इसको रखेंगे, इस आंखों की सीध में रखने से क्या होगा, बिल्कुल ये बीचों बीच हो जाएगा आज्ञा चक्र के यहाँ पर। आज्ञा चक्र का मतलब यहाँ पर जहाँ तिलक लगाते हैं इसके बीच में होगा, और इसके बीच में जब ये होगा तो इस पर आप इसकी लौ पर बिल्कुल एक टक देखते रहें, एक टक देखते रहें तो आपकी याददाश्त तो बढ़ेगी ही, आपकी एकाग्रता यानी कंसंट्रेशन बढ़ेगी ही, लेकिन आपके सिर में जो अनावश्यक रूप से दर्द होता है, चाहे वो माईग्रेन का हो चाहे किसी भी दूसरा पेन हो, वह पेन समाप्त हो जाएगा सदा के लिए। यह सामने एक टेबल पर, स्टूल पर, किसी पर आप रख सकते हैं। मैंने तो केवल आपको समझाने के लिए हाथ में पकड़ रखा है। वास्तव में यह बिल्कुल आंखों की सीध में रखा जाता है और एक से दो फीट की दूरी में रखा जाता है। बिल्कुल अंधेरा नहीं किया जाता और बहुत सारी रोशनी भी नहीं जलाई जाती है। बिल्कुल मध्यम रोशनी हो और उसमें आप इसको लेकर के आप इसका पर त्राटक करें, बिल्कुल आंखों के बीचों बीच इसको लेकर के इस पर यदि आप त्राटक करेंगे, निश्चित रूप से आपकी एकाग्रता बढ़ेगी, आपकी आंखों की ज्योति बढ़ेगी, आपकी सिर की मांसपेशियां, नस नाड़ियां बहुत अच्छी हो जाएंगी और व्यक्ति माईग्रेन पेन जैसे बड़े पेन से मुक्त हो सकेगा। किसी के अगर सितारे, आंखों के तारे, आई बॉल्स अगर इधर उधर हो गए, भैंगापन आ गया है, वह भी ठीक होने लगेगा। त्राटक हमारे तनाव को कम करता है, हमारी दृष्टि के दोषों को दूर करता है। त्राटक हम सबके लिए बहुत अधिक उपयोगी क्रिया है। निर्वात स्थान पर इसको रखना चाहिए जहाँ पर वायु के झोंके नहीं लगते हों। ये जैसे मैं कमरे में बैठा हुआ हूँ तो ये कमरे में बैठ करके मैं इसको कर रहा हूँ तो यहाँ पर हवा का झोंका नहीं लग रहा। बिल्कुल एकाग्रता से इस त्राटक की क्रिया को हमें प्रतिदिन, चाहे वो माईग्रेन का पेशेंट हो अथवा नहीं हो, सबको करना चाहिए। याददाश्त भी अच्छी रहेगी, आंखें भी अच्छी रहेगी और इसके अलावा एकाग्रता जिसको अपन कंसंट्रेशन कहते हैं, कंसंट्रेशन पावर भी बढ़ जाएगी। इस माईग्रेन में यह त्राटक बड़ा उपयोगी क्रिया है। तो ये हमने यह भी सीख लिया। और देखते हैं, अरे कितनी देर करना है, एक डेढ़ मिनट, दो मिनट तक करना है। और इस अंगूठे से भी यूं कर सकते हैं, एक कागज पर पॉइंट बना करके जैसे यहाँ रख दिया, लगा दिया जाए एक सफेद कागज पर, और उस पर एक बिंदु बीच में बना दिया जाए पेन से काला, और उस पर आप मन को टिका दीजिए, उससे भी त्राटक हो जाएगा। और ये अग्नि त्राटक जो अभी आपको दीप, दीपक से बताया, अग्नि से, लौ से, यह भी करने से निश्चित रूप से आप सब प्रकार के सिर के दर्दों से मुक्त हो जाएंगे। और एक और क्रिया कौन सी, वह क्रिया है मेडिटेशन की, ध्यान की। आप ज़्यादा सोचें मत, ज़्यादा सोचेंगे तो सिर में, सिर की नस नाड़ियां तनाव से ग्रस्त हो जाएंगी, और जब तनाव से जो भी नाड़ियां ग्रस्त होती है वो खींचती है, तनाव होता है, और तनाव होता है तो सिर का दर्द आना स्वाभाविक बात है। इसीलिए आप लोग ज़्यादा तनाव में जो रहता है ना, ज़्यादा चिंता, यहाँ चले गए तो ऐसा हो जाएगा, हम पहले से नेगेटिव सोच लिया, पहले से नेगेटिव किसी बात में नहीं सोचे, नेगेटिविटी में भी पॉजिटिविटी निकालने में ये हमारी कला होनी चाहिए। अब अगर ऐसा कोई व्यक्ति जीवन को जीता है, निश्चित रूप से वह सब प्रकार के तनावों से, भयों से, और बीपी शुगर की कोई बीमारी नहीं होगी अगर तनाव नहीं रहेगा तो, कोई भी बीमारी नहीं होगी दूसरी।
और जिसका पेट साफ नहीं रहता ना, वे लोग पेट साफ करें पहले अपना, एनिमा लेवें। एनिमा नहीं ले सकते तो <clears throat> किसी प्रकार के अच्छे उपाय से अपने पेट को ठीक ठाक रखें। कब्ज पर क्या, कब्ज के लिए क्या क्या यौगिक उपाय होते हैं मैं आपको बताऊंगा। एक दो दिनों में कब्ज पर बड़ा कार्यक्रम बनाएंगे, क्योंकि इस पर बहुत सारे दर्शकों के सवाल आए हुए हैं, तो मैं सबको समाहित करते हुए कब्ज पर बड़ा कार्यक्रम बनाने के विचार में हूँ। तो इसीलिए आप सबके हितार्थ, क्योंकि लगभग जितने भी रोगों की जड़ होती है ना, वह कब्ज होती है। पेट, सिर में दर्द होने का भी एक बड़ा कारण कब्ज भी होता है, इसीलिए एक ये हो गया। और एक बहुत अच्छा उपाय माईग्रेन पेन का जो होता है, जो तत्काल किया जा सकता है, देसी घी की जलेबी को यदि हम खा लेंगे तत्काल ही ठीक हो जाएगा। तत्काल देसी घी की जलेबी को पी करके, खा करके उसके ऊपर दूध पी लिया जाए। लेकिन अब डायबिटीज वालों के साथ समस्या आएगी, तो सारे उपाय सबके लिए नहीं होते, ये भी ध्यान रखना। एक बड़ा अच्छा उपाय जो सबके लिए है वह अनुलोम विलोम नाम का एक प्राणायाम है। उस अनुलोम विलोम के प्राणायाम को यदि हम करेंगे लगातार, कैसे करेंगे? राइट साइड को, दाईं नासिका को हम बंद कर देते हैं और अंदर से श्वास को बाहर निकाल देते हैं, फिर इसी से भरते हैं लेफ्ट से, फिर दूसरे से बाहर छोड़ देते हैं, इसको बंद कर देते हैं। Exhale from right, then inhale from right. And without holding exhale from left. Then again inhale from left. Then without holding exhale from right. Again inhale from right. Without holding again inhale, exhale from left. यही क्रम चलता रहेगा। बाईं ना-, नासिका के बाएं छिद्र से भीतर गहरा भर लेंगे।
और बिना रोके दाएं छिद्र से बाहर निकाल देंगे। फिर इससे भर लेंगे। और दूसरे से बाहर निकाल देंगे। यह क्रिया जो माईग्रेन के पेशेंट्स हैं उनको 10 मिनट तक बिना रुके करनी है। ये हाथ थक जाए ना, ऐसे मत रखना है ना, ऐसे रखना। ये हाथ थक जाए ना तो इस तरफ रख लो, ये हाथ थक जाए तो इस तरफ। एक बादाम का तेल आता है, बादाम के तेल की यहाँ यहाँ जहाँ जहाँ आपको दर्द ज़्यादा होता है ना, यहाँ पर मसाज कर लेना। मैं सच कहता हूँ, आप लोग अगर लग जाएंगे तो इन क्रियाओं को दो तीन को ही कर लेना, इतने सारे मैंने तो सात आठ दस बता दी, इन दो तीन क्रियाओं को ही पकड़ लेना, कोई भी जो आपको अच्छी लगती हो, जो आपको अच्छ-, अच्छे से हो जाती हो, केवल दस पंद्रह दिन कर लेना, माईग्रेन की छुट्टी हो जाएगी, हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगी। लेकिन फिर अनुलोम विलोम प्राणायाम सदा करना ताकि दिमाग की नस नाड़ियां अच्छी मजबूत बनी रहे। केवल माईग्रेन के लिए थोड़ी कर रहे हैं, तो पूरे शरीर के लिए किया जाता है। नर्वस सिस्टम हमारा अच्छा रहे, हमारी याददाश्त अच्छी रहे, सब कुछ अच्छा रहे, तो इसके लिए अनुलोम विलोम किया जाता है। तो अनुलोम विलोम तो नियमित रूप से आपको सबको हमेशा करना ही है। जो स्वस्थ है वे भी, precaution is better than cure, हमेशा ध्यान रखना, सतर्कता ही, अ, जो है आपको बचाएगी, जितने भी मुसीबतें हैं सतर्कता ही बचा सकती है। सतर्कता, सावधानी, ये सब आपको अपनानी है तो आपका शरीर अच्छा, जीवन अच्छा बना रहेगा, सुलझा हुआ बना रहेगा। तो इतने सारे आपको उपाय बताए, इन सभी उपायों में से किसी भी दो, एक या दो उपायों को आप करके आप बहुत अच्छा इसमें फायदा उठा सकते हैं। निश्चित रूप से आप सब लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, हम आपसे ऐसी ही आशा करते हैं। हमारे इस कार्यक्रम का लिंक, जो भी आपके परिचित ऐसे लोग हैं जिनको माईग्रेन पेन है, उसका लिंक आप अभी इस कार्यक्रम के समाप्त होने के बाद सबको भेज सकते हैं। अभी चलते हुए में भी भेज सकते हैं, क्योंकि यह कार्यक्रम तो निश्चित रूप से लाइव चल रहा है और इतनी सुविधा हो गई है कि खूब सारे जगहों पर आप अपने इस कार्यक्रम के लिंक को भेज सकते हैं। ये हमारा कार्यक्रम नहीं है, आपका ही कार्यक्रम है। Swami News पर यह योग व स्वास्थ्य का कार्यक्रम आप सबका है, जो जो इस कार्यक्रम को देख रहे हैं, क्योंकि इसमें आप ही के आरोग्य वाले सवालों को लिया जाता है, उसके उपाय, उसको जवाब देने का जितना भी यथासंभव सरल सरल प्रयास होते हैं उनको किया जाता है। तो आज आपको जल नेति के बारे में मैंने बताया, इस जल नेति को करके हम अपने माईग्रेन पेन को ठीक कर सकते हैं इस जल नेति का अभ्यास करके। तो आप सब लोग जल नेति का अभ्यास करें और दुग्ध नेति का भी अभ्यास करें, निश्चित रूप से अपने माइग्रेन को मार भगाएं। पंद्रह दिन से ज़्यादा का ये कोई खेल नहीं है, ज़्यादा कोई समय की बात ही नहीं। मैंने सात दिन दस दिन बताया, अधिकतम किसी का पुराने से पुराना भी हो कि मेरे को तो आठ साल दस साल से माइग्रेन पेन है, तो पंद्रह दिन में गायब हो जाएगा। इतने कारगर उपाय हैं ये सारे। तो आज के इस कार्यक्रम को यहीं पर विराम देते हैं। किसी कोई दर्शक का यदि कोई प्रश्न हो तो अभी आप फेसबुक के इस कमेंट सेक्शन में लिख करके आप भेज सकते हैं। अभी मैं उपाय करने के पूरा प्रयास करूंगा। शांति पाठ कर रहे हैं। ओम शांति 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 सर्वेभ्यो नमः। मैंने कई सारे लोगों पर प्रयोग किया है और एक रात्रि को जब सोते हैं ना, तब एक अच्छे उत्तम विचारों वाली प्रार्थना को करके फिर सोना चाहिए। उस प्रार्थना को अभी मैं बोल रहा हूँ, आप लोग जब भी माइग्रेन से जो ग्रस्त हैं, जब भी आप रात को सोएं उस प्रार्थना को जरूर करके फिर सोएं, सुन करके सोएं। इस लिंक को कभी भी आप चला सकते हैं, आपको वह प्रार्थना सुनाई दे जाएगी। ओम हम सब साधक गण स्वप्न से बचते रहें और मन को शुद्ध भावों से सदा भरते रहें। गाढ़ निद्रा में निरंतर कुछ समय सोते रहें। नित्य त्यज आलस्य उत्तम काल में जगते रहें। हे प्रभु आनंद दाता, ज्ञान हमको दीजिए। शीघ्र सारे दुर्गुणों को दूर हमसे कीजिए। लीजिए हमको शरण में, हम सदाचारी बने, हम सदाचारी बने। ब्रह्मचारी धर्म रक्षक वीर व्रतधारी बने।
ओम हम सब साधक गण स्वप्न से बचते रहें और मन को शुद्ध भावों से सदा भरते रहें। ओम हम सब साधक गण स्वप्न से बचते रहें। ओम शांति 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 सर्वेभ्यो नमः। Swami News के सभी दर्शकों का हार्दिक धन्यवाद, आभार है। ऐसे इस प्रार्थना को भी हमने करा करके मानसिक रूप से व्यक्ति को शांत किया रात्रि को सोने से पहले, और उसको पिट्यूटरी पीनल ग्लैंड अच्छी हो गई ना, जिनको नींद नहीं आ रही उनके लिए भी हम आगे का भी उपाय बताएंगे। उनकी पिट्यूटरी पीनल ग्लैंड अच्छी हो गई, थोड़ा मस्तिष्क शांत होने लग गया तो उनको नींद अच्छी आने लग गई और सिर में दर्द के बिना व्यक्ति जीवन जीने लगा, बिना किसी गोली के जीने लगा। ये बहुत बड़ी बात है। आप सब लोग स्वस्थ रहें, बिना दवाई गोली के अपना जीवन जिएं और अच्छा जिएं, बलवान रहें, ओजस्वी रहें, याददाश्त अच्छी रहे, जीवन के संसार के सभी सुखों को भोगने की शक्ति हम सब में पैदा हो, उत्पन्न हो जाए, ऐसी ही कामनाओं के साथ में आज के सत्र में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।